राज्य सरकार ने कहा है कि मनोहरपुरा थाना क्षेत्र में सात स्टोन क्रेशर इकाइयाँ संचालित हैं, जिनमें अट्ठावन लोगों को रोजगार दिया जा रहा है। वहीं फूड प्रोसेसिंग इकाइयों में 200 लोगों को और फर्नीचर तथा छोटे उद्योगों में करीब 700 लोगों को रोजगार मिल रहा है। विधानसभा में आज प्रश्नकाल के दौरान उद्योग विभाग से संबंधित एक सवाल का जवाब देते हुए उद्योग मंत्री कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने कहा कि उद्योग और वाणिज्य विभाग की ओर से संचालित विभिन्न योजनाओं में विनिर्माण, सेवा और व्यापार क्षेत्र के उद्योगों को ऋण उपलब्ध करवाकर बेरोजगारों को रोजगार दिया गया है।
मनोहर थाना विधानसभा क्षेत्र में वर्तमान कार्यरत सरकारी एवं निजी कंपनियों में श्रम कौशल नियोजन एवं उद्यम उद्यमिता विभाग की ओर से बेरोजगार युवाओं को किसी प्रकार का कोई रोजगार प्रदान नहीं किया जा रहा है। यहाँ पे अध्यक्ष महोदय, मैं ध्यान में लाना चाहता हूँ आपके माध्यम से सदस्य के लिए भी, इनका जो प्रश्न है उसमें खास तौर से इन्होंने लिखा हुआ था मनोहर थाना में, तो वैसे इनके क्षेत्र के तकरीबन 1700 युवाओं को रोजगार की ट्रेनिंग दी गई है, उसमें से तकरीबन 680 को रोजगार मिला है, लेकिन विधानसभा क्षेत्र के बाहर। इसलिए मैं आपको या युवाओं में कौशल क्षमता विकास कर उन्हें रोजगार उन्मुख बनाए जाने की दृष्टि से स्टेट स्किल पॉलिसी लाई जाकर वर्तमान में प्रचलित पाठ्यक्रमों को प्रासंगिक बनाते हुए प्रदेश में दो वर्ष की अवधि में डेढ़ लाख से अधिक युवाओं को ट्रेनिंग करवाई जाएगी।
पूरक प्रश्न पूरक प्रश्न भी आने दें।
स्टेट स्किल पॉलिसी बनाए जाने की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। कोई फैक्ट्री चले उसके बाद चलकर बंद हो जाए, अभी फिलहाल रीको के और इंडस्ट्री के कानूनों के अंदर उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता, और इसीलिए हम एक नई पॉलिसी लेकर आ रहे हैं ताकि जो इंडस्ट्रीज चलते हुए बंद हो जाती हैं तो उसके ऊपर भी हम चर्चा कर सकते हैं, उसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। मुझे लगता है माननीय सदस्य का मतलब नई उद्योग पॉलिसी से था जिसमें युवाओं को लाभ मिलेगा। निश्चित तौर पे नई उद्योग पॉलिसी प्रक्रियाधीन है, उसको बनाया जा रहा है, ड्राफ्ट तैयार हो रहा है।
वहीं सदन में विधायक बाबू सिंह राठौड़ ने पालनहार योजना में विधवा, दिव्यांग, कैंसर जैसी बीमारियों से पीड़ितों के बच्चों के नाम जोड़ने का मुद्दा उठाया। इस पर जवाब देते हुए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री अविनाश गहलोत ने कहा कि नए लाभार्थियों की जानकारी मंगवाकर शिक्षा मंत्रालय द्वारा इस संबंध में कार्यवाही की जाएगी।
साथी बाबू सिंह राठौड़ ने जो सवाल किया है पालनहार योजना के संबंध में, उसमें मैं निवेदन करना चाहूंगा कि जो जितने भी स्कूलें हैं चूंकि शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई है, स्कूलों से पालनहार योजना के नए लाभार्थियों की शीघ्र सूचना मंगवाने हेतु शिक्षा विभाग द्वारा सभी विद्यालय प्रभारियों के निर्देश हेतु अपने विभाग के द्वारा शिक्षा मंत्रालय और माननीय शिक्षा मंत्री से समन्वय कर आने वाले समय में आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान किए जाएंगे, ताकि पालनहार में जो यो, योजना से लाभान्वित है उसमें कैंसर जैसी जो गंभीर बीमारी है उसके पीड़ितों को भी इसमें जोड़ा जा सके, लाभ दिया जा सके।